A letter to God एक कहानी है जिसे जी एल फ्यूंटेस ने लिखा है। यह कहानी एक किसान पर आधारित है जिसका भगवान पर निसंदेह विश्वास रहता है। उस किसान का नाम लेंचो है। इस कहानी का अंत बहुत ही आश्चर्यजनक है, या कह सकते हैं कि पूर्ण तरह से विपरीत। एक बार लेंचो की फसल पूरी पकने वाली थी, बस उसे सिर्फ एक बार पानी की ज़रूरत थी, या सिर्फ कह सकते हैं कि एक पानी की बौछार की। इसके बाद उसकी फसल पूर्ण रूप से पक जाती, परंतु पानी नहीं आया और ओले आ गए। लेंचो की फसल पूरी तरह तबाह हो गई। अब उसके पास कुछ भी नहीं था, वह सिर्फ आने वाली फसल पर ही निर्भर था। यह सब देखकर वह भगवान को याद करता है और उसकी सारी समस्या भगवान को सुनाता है। इस सब के बाद लेंचो एक लेटर भगवान को लिखता है, जिससे वह अपनी आर्थिक स्थिति को दर्शाते हुए भगवान से सौ पेसोस की मदद माँगता है। यह लेटर लेंचो पोस्ट ऑफिस में जमा करने के लिए जाता है। जब यह लेटर पोस्ट ऑफिस का एक पोस्टमैन देखता है और इस लेटर का पता देखता है तो वह बहुत ही हंसता है। फिर वह पोस्टमैन इस लेटर को अपने हेड को दिखाता है। यह देखकर हेड भी बहुत हंसता है, परंतु जब वह इस लेटर को खोलकर देखता है तो वह भावुक हो जाता है कि किस प्रकार किसी व्यक्ति का इस सर्वशक्तिमान पर इतना भरोसा है। वह देखता है कि उस लेटर में किसी व्यक्ति के आर्थिक स्थिति का उल्लेख है। यह सब जानकर वे पोस्ट मास्टर अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा और बाकी पोस्ट ऑफिस के स्टाफ से कुछ आर्थिक सहायता लेकर पैसे जमा करते हैं, परंतु वह उस लेटर में लिखे पैसों के आधे पैसे ही, लगभग सत्तर पेसोस ही इकट्ठा कर पाते हैं, परंतु लेटर में सौ पेसोस की सहायता मांगी गई थी। जब अगले रविवार को लेंचो वापस अपने लेटर का जवाब पूछने आता है तो वह उस लेटर को देखकर गुस्सा हो जाता है और भगवान से कहता है कि मैंने आपसे सौ पेसोस की सहायता मांगी थी, अब मैं कैसे अपने परिवार की देखरेख करूँगा मात्र सत्तर पेसोस में। यह कहकर वह भड़क उठता है और पोस्ट ऑफिस के स्टाफ को बंच ऑफ क्रुक्स कहकर पुकारता है कि क्या पता बाकी के पेसोस इस पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ ने रख लिए हों।